Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम laddoo gopal जी के लिए बहुत ही खूबसूरत सी ये ड्रेस बनाने वाले हैं। हमारे नीचे की घेर है और ये रही ऊपर की चोली और कैप दोनों है इसी में। तो चलिए पहना के दिखाती हूँ। ये अभी मैं चार नंबर के कान्हा को पहना रही हूँ और मैंने इसे चार नंबर के लिए ही बनाया है, बट ये सेम ड्रेस पाँच नंबर को भी आ जा रही है और तीन नंबर को भी। तो आप इसे तीन और पाँच नंबर को भी पहना सकते हैं। ये देखिए इस तरह से हम चोली बांध देंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो मुझे वहाँ पे भी फॉलो करिए। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है amritifahsionvilla फिफ्टी, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगा। आप देखिए ये ड्रेस कान्हा जी के ऊपर कितनी सुंदर लग रही है, पूरी पीछे एकदम गोल सा घेर आएगा। ये देखिए कितने क्यूट लग रहे हैं कान्हा जी। तो आप भी इसे ईजिली बनाएं अपने कान्हा के लिए और पहनाएं। चलिए स्टार्ट करती हूँ वीडियो और देख लेते हैं हमने इसे कैसे बनाया है। ये देखिए मैंने यहाँ पे चार कलर का ऊन लिया है। ये हमारा चारों ओसवाल का बेबी सॉफ्ट ऊन है, थ्री प्लाई का हमारा ऊन है। आपको मार्केट में मिल जाएगा और अगर आप नहीं, आपको नहीं मिलता है तो इसकी जगह पे आप नॉर्मल ऊन भी ले सकते हैं। यहाँ पे मैं यूज़ करूँगी टू पॉइंट फाइव एम एम में क्रोशिया हुक। सबसे पहले हमें इस तरह से एक लूप बना लेनी है। ये देखें ये हमने बनाई। इसमें अपने हुक को डालेंगे और हम चेन बनाएंगे। हमें लंबी सी चेन बनानी है। ये देखें ये इस तरह से ऐसे। तो चलिए मैं यहाँ लंबी सी चेन बना लेती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी हमें क्या करना है। ये देखिए मैंने यहाँ पे ये इतनी लंबी चेन बनाई है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे इसे इस तरह से ऐसे लंबा करना है अपनी लास्ट वाली जो हमारी चेन हुक में है, और कट कर देंगे। कट करने के बाद यहाँ से एक ऊन पकड़ के एक को खींचेंगे तो ये देखिए हमारी यहाँ पे जो डोरी है वो बन के रेडी हो गई है। अब हमें क्या करना है, इसमें बुनना है। कैसे बुनेंगे, सेम कलर ऊन लीजिएगा जिससे आपने डोरी बनाई होगी। इस ऊन को यहाँ पे अपने, इस डोरी को अपने हुक पे रखेंगे ऐसे, और हुक पे रखने के बाद हमारा ये जो ऊन है यहाँ ऐसे नीचे की साइड से निकालेंगे। निकालने के बाद हमने यहाँ एक चेन बनाई। एक चेन बनाने के बाद ये देखिए जो ऊन है ये हम इस तरह से इसी में लपेटेंगे। हम दूसरी चेन बनाएंगे, फिर हम इसे लपेटेंगे और ये हम अपनी लास्ट तीसरी चेन बना लेंगे। अब ये हमारा ऊन अच्छे से ज्वाइंट हो गया है। यहाँ पे जो छोटा वाला ऊन है इसे आप कट करके हटा दीजिए। ये देखिए ये हमने कट कर दिया है। ये जो हमने अभी तीन चेन बनाई है इसे भी हम एक डबल क्रोशिया ही मानते हैं। हमें यहाँ पे टोटल अपना चौबीस डबल क्रोशिया बनाना है, तो एक हमारा बन ही गया है। ये हमने इस तरह से किया, तीन फंदे हैं, दो फंदे से एक बार और दो फंदे से एक बार, हमारा दूसरा डबल क्रोशिया हो गया। फिर हमने इस तरह से किया, सेम जगह डाला और तीसरा डबल क्रोशिया बना लिया। फिर इस तरह से करेंगे, यहाँ नीचे से कर ले आएंगे और ये अपना चौथा डबल क्रोशिया बनाएंगे। ध्यान से देखिए क्या कर रही हूँ, ये इस तरह से लपेटना है। लपेटने के बाद हमारी ये जो चेन है इसके नीचे ये इस तरह से ऊन को हम निकाल लेंगे और निकालने के बाद डबल क्रोशिया बुन देंगे। हमारी पांचवी हो गई। इस तरह से हमें चौबीस बनानी है। चलिए बनाती हूँ, फिर आगे बताऊंगी हमें क्या करना है।
ये देखिए मैंने यहाँ पे चौबीस डबल क्रोशिया बना दिया। उसके बाद अपना ये पीच कलर वाला ऊन कट कर दिया। यहाँ पे हम अपना दूसरा कलर लगाएंगे। अगर आपके पास बहुत थोड़ा थोड़ा सा कई सारे कलर का ऊन बचा है तो उससे आप ये ड्रेस बना सकते हैं। ये देखें, ये इस तरह से ये मैंने ले लिया है और अब इन दोनों को आपस में हम लपेट देंगे। लपेटने के बाद हमें टर्न करना है। टर्न करने के बाद देखिए हमने एक और दो, दो चेन बनाई। दो चेन बनाने के बाद हम इस तरह से करेंगे और हमारी ये जो पहली चेन है हमने पहली चेन में डालना है और डबल क्रोशिया बुननी है। फिर यही सेम चेन में डाल के हम एक और डबल क्रोशिया बुनेंगे। ये देखिए यहाँ पे एक ही चेन में मैंने दो बार डबल क्रोशिया बुन दिया है। अब दो चेन में एक एक बार बुनना है और तीसरी जब आएगी तो उसमें दो बार। तो देखिए पहली चेन में एक बार, दूसरी चेन में एक बार और जो तीसरी आई हमारी इसमें हम फिर से दो बार बुनेंगे। तो ये एक और ये दो। यहाँ पे देखिए दोनों ऊन मैंने इस तरह से करके पकड़ लिया है तो यहाँ पे हाइड होता जा रहा है। देखिए ना पीछे से दिखेगा और ना ही आगे से दिखाई देगा। फिर हमें दो चेन में एक एक बार बनाना है और तीसरी चेन में दो बार। तो देखिए पहली चेन में एक बार, दूसरी चेन में एक बार और जो तीसरी चेन है इसमें हम दो बार बुन लेंगे। ये एक और यही सेम चेन में एक और बार। इसी तरह से अपना ये पूरा रो हमें कंप्लीट करना है, दो चेन में एक एक बार और तीसरी चेन में दो बार डबल क्रोशिया बनाते हुए। ये देखिए मैंने अपनी ये रो भी कंप्लीट कर ली है। अब थर्ड रो के लिए मैंने अपना येलो कलर ले लिया। यहाँ से ये मेरा जो लाइट ग्रीन कलर था इसे भी मैंने कट कर दिया है। ये देखिए येलो कलर निकालने के बाद अब इन दोनों को हम आपस में इस तरह से ऐसे लपेट लेंगे। बस अब देखिए यहाँ पे क्या करना है, एक और दो, दो चेन बनाई। दो चेन बनाने के बाद पहली ही चेन में हम दो बार अपना डबल क्रोशिया बना लेंगे। ये देखिए ये एक बार और यहाँ पे सेम चेन में दूसरी बार। अब देखिए पिछली बार हमने क्या किया था, दो चेन में एक एक बार और तीसरी में दो बार बनाया था। इस रो में हमें क्या करना है, चार चेन में एक एक बार और पांचवें में दो बार बनाना है। तो देखिए पहली चेन में एक बार डबल क्रोशिया, दूसरी चेन में भी एक डबल, एक बार डबल, देखिए तीसरी चेन में भी मैंने एक बार बनाया है और चौथी जो चेन है इसमें भी एक बार डबल क्रोशिया। अब इसके बाद जो हमारी पांचवी होगी उसमें हम दो बार बनाएंगे। ये देखें पांचवें में हमने एक बार डबल क्रोशिया और यही सेम चेन में एक और। इसी तरह से पूरा रो कंप्लीट करेंगे। फिर हम इसके बाद चार चेन में एक एक बार और पांचवें में दो बार बना लेंगे। और हमें फोर्थ रो में क्या करना है, अपना अगला कलर लगाएंगे और हम चार की जगह अब छः चेन का गैप लेंगे। छः चेन में एक एक बार और सातवें में दो बार। इसी तरह से ये हमारा बढ़ता चला जाएगा। चलिए मैं इसे लंबा करती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी हमें क्या करना है। ये देखिए मैंने यहाँ पे पर्पल कलर से भी बुन दिया है। यहाँ पे मैंने छः चेन में एक एक बार और सातवीं चेन में दो बार बनाया है। लास्ट में मैंने इसे कट नहीं किया है क्योंकि यहीं पे हम अपना डिज़ाइन अब स्टार्ट करेंगे। तो कैसे बनाना है देखें, यहाँ पे हम एक दो, मैंने यहाँ पे दो चेन बनाई और इस तरह से करेंगे। और यहीं पे हमारी जो फर्स्ट वाली चेन है इसमें हम डाल के डबल क्रोशिया बुनेंगे। देखें एक बार, दो बार और ये तीन बार, हमने तीन बार डबल क्रोशिया बनाई है।
और यहाँ पे हमारा जो स्टार्टिंग में हमने दो चेन बनाई थी वो भी हमारा एक डबल क्रोशिया ही माना जाता है। तो इस तरह से यहाँ पे हमारे पास चार डबल क्रोशिया हो गई। अब हम इसे टर्न करेंगे। टर्न करने के बाद देखिए हमने एक एक चेन बनाया और ये पहली डबल क्रोशिया और दूसरी डबल क्रोशिया इसी के हम बीच में डालेंगे। देखिए चार है, चार के बीच में हमें डालना है, दो इधर छोड़ देना है और दो इधर बीच में डाल के हमने ये ज्वाइंट कर दिया। ज्वाइंट करने के बाद फिर देखें एक दो तीन, तीन चेन बनाई, ये हमारा एक डबल क्रोशिया मान जाता है। अब हमें यहाँ पे देखें ये एक बार डबल क्रोशिया हमने बना ली, इस तरह से किया, सेम जगह डाला, दो डबल क्रोशिया हो गई और सेम जगह डाल के हमने तीसरी डबल क्रोशिया भी बना ली। यहाँ पे भी हमारे पास चार हो गया क्योंकि स्टार्टिंग में हमने जो तीन चेन बनाई थी वो भी हमारा एक डबल क्रोशिया बन जाता है। फिर देखें यहाँ पे हम इस तरह से एक चेन बना के और सेंटर में ज्वाइंट करेंगे। सेंटर में ज्वाइंट करने के बाद हमने यहाँ पे देखें एक दो तीन, तीन चेन बनाई, ये हमारा एक डबल क्रोशिया माना ही जाता है। यहाँ पे हमें टोटल छः डबल क्रोशिया बनानी है। तो ये हमारी दूसरी डबल क्रोशिया हो गई, सेम जगह डाल के तीसरी डबल क्रोशिया हो गई और सेम जगह डाल के हमारी चौथी डबल क्रोशिया हो गई, सेम जगह डाल के पाँच और ये सेम जगह डाल के छः, मैंने यहाँ पे छः बना दी है। अब हम इसे टर्न करेंगे। टर्न करने के बाद हमने देखिए एक और दो, दो चेन बनाई। दो चेन बनाने के बाद एक दो तीन, तीन डबल क्रोशिया छोड़ेंगे। मीन्स हमारी छः है, तीन इधर छोड़ दीजिए, तीन इधर छोड़ दीजिए और बीच में इसे ज्वाइंट कर दीजिए। ये मैंने कर दिया। करने के बाद देखिए हमने एक दो तीन, तीन चेन बनाई और इस तरह से करेंगे सेंटर में डाल के फिर से वही छः डबल क्रोशिया बना देनी है। देखिए दो डबल क्रोशिया हो गई, ये तीन हो गई, ये चार हो गई, ये पाँच हो गई और ये हमारी लास्ट छः हो गई। अब हमें यहाँ पे देखिए क्या करना है, हम एक दो तीन, तीन चेन बनाएंगे और सेंटर में हम ज्वाइंट कर लेंगे। ज्वाइंट करने के बाद देखिए फिर एक दो तीन, तीन चेन बनाइए और इस बार हमें आठ डबल क्रोशिया बनानी है। तो तीन चेन जो बनाई है वो एक डबल क्रोशिया मानी जाती है। दूसरी मैंने बना ली, ये हमने तीसरी बना दी, ये हमने चौथी बना ली, ये हमने पांचवी डबल क्रोशिया बनाई, ये हमने छठी डबल क्रोशिया बना दी। टोटल आठ हमें बुननी है। ये हमने सातवीं डबल क्रोशिया बनाई और ये लास्ट हमने आठवीं डबल क्रोशिया बनाई। आठ बनाने के बाद हम एक चेन बनाएंगे, हल्का सा लंबा करके हम इसे कट कर देंगे, ये इस तरह से। ये देखिए कुछ ऐसा सा हमें लंबा सा पीस यहाँ पे मिलेगा इस तरह से, ये देखिए ऐसे करके।
अब देखिए अगर आप इसे ध्यान से देखेंगे तो हमारे जो जो डिज़ाइन है इसके देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच पीस बने हैं, जिसमें से दो पीस हमारा चार चार डबल क्रोशिया का है, उसके बाद का दो हमारा छः छः का है और लास्ट वाला हमारा आठ का है। अब यहाँ पे हमें येलो कलर से बनाना है। हम देखिए कहाँ से स्टार्ट करेंगे। ये जो हमारा पहला पीस बना है ये हम यहाँ पे इस तरह से अपना येलो कलर लगाएंगे। ये हमने लास्ट वाली अपनी डबल क्रोशिया में लगाया और ये हमने यहाँ से निकाला। निकालने के बाद देखिए क्या करना है, इस तरह से करेंगे और यहाँ पे हम एक चेन छोड़ने के बाद दूसरी चेन में डालेंगे और डबल क्रोशिया बुन देंगे। देखिए हमने एक बनाई, ये सेम जगह डाल के हमने दूसरी बनाई और देखिए येलो वाला जो ऊन छोटा वाला था ये मैंने पीछे से पकड़ा, इसी में ये हमारा दब जा रहा है। ये देखिए ये सेम जगह डाल के हमने तीन डबल क्रोशिया बनाई और यही सेम जगह डाल के हम अपनी चौथी भी बना लेंगे। देखिए मैंने चार बना दी। अब टर्न करेंगे। टर्न करने के बाद हमें क्या करना है, ये ऊन आप अपना हल्का सा खींच के और कट करके हटा दीजिए। ये इस तरह से ये मैंने कट कर दिया। अब यहाँ पे हमें फिर से ये देखिए, जब हमने अपनी चार डबल क्रोशिया बनाई थी तो हमने सिर्फ एक चेन बना के बीच में ज्वाइंट किया था। तो देखिए एक चेन बना के यहाँ सेंटर में हम ज्वाइंट करेंगे। ज्वाइंट करने के बाद हमें देखिए क्या करना है, यहाँ एक, दो, तीन, तीन चेन बना के और सेम जगह डाल के हमें डबल क्रोशिया बनानी है। यहाँ पे हमें टोटल चार डबल क्रोशिया चाहिए। तो ये हमारी देखिए चार हो गई। स्टार्टिंग की तीन चेन एक डबल क्रोशिया मानी गई और तीन डबल क्रोशिया मैंने बना ली, तो ये हमारी चार हो गई। अब इसे हमें क्या करना है, देखिए हमारा ये जो दूसरे वाला पीस है इसमें हम यहाँ पे इस तरह से जोड़ देंगे। यहाँ से ऊन को निकालिए और ये ज्वाइंट कर दीजिए। देखिए ये हमारा ज्वाइंट हो गया है। ज्वाइंट करने के बाद हमें यहाँ पे देखिए टर्न करना है और फिर से ये हम अपनी एक चेन बनाएंगे और एक चेन बना के इसे हम सेंटर में ज्वाइंट कर देंगे। ये हमने सेंटर में ज्वाइंट किया। सेंटर में ज्वाइंट करने के बाद हमने एक, दो, तीन, तीन चेन बनाई। अब हमें यहाँ पे अपनी छः छः डबल क्रोशिया बनानी है, बट जब तीन चेन बनाइए तो इसे यहाँ पे एक बार ज्वाइंट कर लीजिए। ये ज्वाइंट करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आपका सब अलग अलग हो जाएगा। तो ये देखिए तीन चेन बनाने के बाद हमने इसे ज्वाइंट किया और यहाँ हम बुन लेंगे। तो इस बार हमें छः डबल क्रोशिया बनानी है। तो देखिए एक हमने बना ली है, ये हमारी सेम जगह डाल के दूसरी हो गई, ये हमारी सेम जगह डाल के तीसरी डबल क्रोशिया, ये सेम जगह डाल के चौथी डबल क्रोशिया और ये सेम जगह डाल के पांचवी डबल क्रोशिया। और स्टार्टिंग में हमने तीन चेन बनाई ही थी तो उसे लेके ये छः हो गया। बस इसे टर्न करना है। टर्न करने के बाद फिर ये एक और दो, दो चेन बना के यहाँ सेंटर में ज्वाइंट करना है। जब हमने छः डबल क्रोशिया बनानी है तो दो चेन बना के ज्वाइंट कर रहे हैं हम। अब फिर देखिए यहाँ पे एक, दो और ये तीन, फिर से मैं बना लेती हूँ, ये दो और ये तीन, तीन चेन हो गई। और यहाँ हमें सेंटर में छः अपना बनाना है डबल क्रोशिया। देखिए दो हो गया, ये तीन हो गया, ये चार हो गया, ये पाँच हो गया और ये हमारा लास्ट छः हो गया। छः बनाने के बाद इसे हम यहाँ पे ज्वाइंट कर लेंगे। ये देखिए ये छः वाली जो पट्टी है इसी में हमारा ज्वाइंट हो जाएगा। ये हमने जोड़ लिया। जोड़ने के बाद हम इसे टर्न करेंगे। टर्न करने के बाद हमने यहाँ एक और दो, दो चेन बनाने के बाद सेंटर में जोड़ लेना है और यहाँ पे फिर हम एक दो तीन, तीन चेन बनाएंगे और तीन चेन बनाने के बाद ऊपर एक बार और ज्वाइंट कर लेंगे। ये ऊपर की साइड अब हमने ज्वाइंट किया है। देखिए पिछली बार हमने यहाँ नीचे ज्वाइंट किया था, ऊपर अब हमें ज्वाइंट करना है। हम यहाँ पे अपनी इस बार आठ डबल क्रोशिया बनाने वाले हैं, तो तीन चेन हमारी बनी ही है। सेम वही चीज़ है, बस हमें यहाँ किनारे किनारे ज्वाइंट कर लेना है। ये देखिए पूरा मैंने दिखा दिया, यही जो मैंने चीज़ दिखाई है यही चीज़ आपको बस करनी है और कोई चेंज नहीं रहेगा। हमारी चार डबल क्रोशिया मुझे दिख रही है तो चार हो गई, ये देखिए पाँच हो गई, ये छः हो गई, ये हमारी सात हो गई और ये लास्ट आठ हो गई। ये आठ मैंने बना ली। बस एक चेन बनाएंगे, हल्का सा लंबा करेंगे और कट कर देंगे। बहुत इजी है, एकदम आसानी से आप बना सकते हैं और बहुत सुंदर भी लगता है। अगर आप बिगनर भी हैं तो भी आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। ये देखें ये दो पीसेस हमारे कंप्लीट हो गए हैं इस तरह से। ऐसे ही करके हम अपने सारे कलर यहाँ पे लगा के बनाते चले जाएंगे। तो चलिए अब मैं इसी तरह से सभी कलर लगा के बनाती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी हमें क्या करना है। ये देखिए मैंने यहाँ पे बना दिया, ये हमारा प्रॉपर गोल सा हो गया है। ये इस तरह से हमने एकदम सिंपल सीधी पट्टी की हेल्प से इसे बनाया और देखिए कितना सुंदर लग रहा है। तो आप भी इसे ईजिली बना सकते हैं। अब चलिए मैं आपको इसकी चोली बनाना बताती हूँ। अब देखिए चोली के लिए मैंने यहाँ पे चौंतीस चेन बनाई हुई है। एक चेन हमारे हुक में है। इसके बाद देखिए हम दो चेन और छोड़ेंगे और जो तीसरी चेन है इसमें डालेंगे। उनको निकाला, तीन फंदे हैं, दो फंदे से एक बार और दो फंदे से एक बार हम डबल क्रोशिया बना देंगे। ये देखें फिर अगली चेन में डाल के हमें बनानी है डबल क्रोशिया। ये मेरा निकल गया, मैं फिर से बना लेती हूँ। सभी चेन में हमें एक एक बार डबल क्रोशिया बनानी है। हम चौंतीस चेन के अंदर हमें टोटल तैंतीस डबल क्रोशिया मिल जाएगी। हमने अभी स्टार्टिंग में यहाँ जो तीन चेन छोड़ी उसे भी हम एक डबल क्रोशिया ही मानते हैं और दो मैंने बनाई है। अभी तक यहाँ पे टोटल हमारा तीन हो गया है। आप चाहें तो बुनते वक्त गिन भी सकते हैं। ये देखिए मैंने यहाँ पे डबल क्रोशे की एक दो तीन चार टोटल चार रो बुनी है। उसके बाद यहाँ से नॉट लगा के कट कर दिया। अब जिधर से हमने नॉट लगा के कट किया है उसकी अपोजिट साइड हम कैप बनाएंगे। यहाँ पे हमें कैप कैसे बुननी है, ये देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस सॉरी हमें नौ ही छोड़नी थी। ये देखें, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। नौ हम यहाँ पे चेन छोड़ेंगे और ये जो दसवीं है यहाँ डबल क्रोशिया में हम अंदर डालेंगे और कैप के लिए हमें हाफ डबल क्रोशिया बुननी है। तो देखिए ये अपना येलो कलर ऊन लगाएंगे और हमने यहाँ एक और दो, दो चेन बनाई। हमें टोटल चौदह बनानी है, तो जो दो चेन बनाई ये एक हमारा माना जाता है, हमें हाफ डबल क्रोशिया बुननी है। देखिए तीन फंदे हैं, जब तीनों फंदों को एक साथ उतारते हैं तो हम इसे हाफ डबल क्रोशिया कहते हैं। हमारी दो हाफ डबल क्रोशिया हो गई, फिर अगले में डाला तीन हो गई, अगले में डाला चार, ये अगले में डाला पाँच, फिर अगले में डाला छः, अगले में डाला सात, फिर अगले में डाला आठ, फिर देखें यहाँ पे हमने अगले में डाला नौ, फिर अगले में डाला दस, फिर अगले में डाला ग्यारह, फिर अगले वाले में डाला बारह, ये तेरह और ये लास्ट चौदह। हमने चौदह बना दी। बनाने के बाद यहाँ एक चेन बनाएंगे, उसके बाद यहाँ से हमें ये येलो वाले को कट करके अपना दूसरा कलर लगा लेना है और अपना दूसरे कलर से हाफ डबल क्रोशिया बुननी है। यहाँ जितनी चेन है उतना ही बुनना है, कोई किसी भी चेन में आपको दो बार नहीं बुनना है। तो चलिए अब मैं इसे बुन के लंबा करती हूँ, फिर आगे आपको बताऊँगी हमें क्या करना है। ये देखिए मैंने यहाँ पे सिंगल क्रोशिया की एक दो तीन चार पाँच, पाँच रो बुन दी है। अब हमें क्या करना है, हम इसे इस तरह से ऐसे फोल्ड करेंगे और ऊपर की साइड हम ये देखें इस तरह से ज्वाइंट करेंगे एक दूसरे को। आप चाहें तो इसे मोड़ के सिल भी सकते हैं, मैं इसे हुक की हेल्प से ही सिल दूंगी। ये देखें कैसे ये हमें हुक को अपना आगे और पीछे दोनों पल्ले में डालना है। इस तरह से निकालिए और यहाँ से भी निकाल लीजिए, ये ऐसे करके। ये देखें ये मैंने निकाल लिया। आप चाहें तो सिंगल क्रोशिया भी बना सकते हैं, आपके ऊपर है टोटली। मैंने इस तरह से इसे सिल देना है, ये ऐसे करके। एकदम एकदम इजी है गाइस, बहुत ही इजी है। ये देखें ये ऐसे करके हम इसे, ये देखिए ये इस तरह से ये हो गया। बस एक चेन बनाएंगे लंबा करके और कट कर देंगे। ये हमारी जो चोली है वो भी कैप के साथ रेडी हो गई है। ये इस तरह से इसे आप सीधा कर लीजिए और यहाँ पे हमें डोरी डाल देनी है। तो डोरी भी मैंने सिंपल सी चेन बना के रखी है, वो भी मैं आपको डाल के दिखा देती हूँ। ये देखें ये इधर से हम इस तरह से करके डाल देंगे। बस इतना सा ही काम था।
हो गया हमारा ये, बस ये भी रेडी है। अब चलिए ड्रेस में पहना के आपको दिखाती हूँ कि कैसी लग रही है पहनाने पे। तो ये देखिए गाइस, यहाँ पे जो ड्रेस है मैंने पहना दी है कान्हा जी को। मैंने चार नंबर के कान्हा को पहनाई है, बट ये सेम ड्रेस तीन नंबर और पाँच नंबर के कान्हा को भी आ जा रही है। आपको पता ही है कि मेरे पास सभी साइज़ के कान्हा है, तो आप इसे ईजिली पहना सकते हैं तीन पाँच, तीन चार पाँच नंबर को। तो इसे पहना के मैंने आपको वीडियो को स्टार्टिंग में ही दिखा दिया है। अगर आपने स्टार्टिंग में वीडियो स्किप कर दी है तो जाके आप चेक कर सकते हैं। आई होप मेरी आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जाइए। अब मैं आपको मिलूंगी इसी तरह की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।